दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, बिहार में 48 घंटे का अलर्ट, नवादा और जमुई में भारी बारिश की चेतावनी, सभी 38 जिलों में चलेगी तेज हवाएं, 3 अक्टूबर की शाम से मिल सकती है राहत।
जी हाँ।
मौसम विभाग ने बिहार के सभी 38 जिलों में 35 से 45 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने का अनुमान जताया है। इस दौरान अगले 48 घंटे तक बारिश को लेकर भी विशेष अलर्ट किया गया है। विभाग का कहना है कि बंगाल की खाड़ी से आने वाली नमी सीधे बिहार के मध्य हिस्से पहुंच रही है। इस कारण भारी बारिश हो सकती है, खासकर नवादा और जमुई में। वहीं उत्तर बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया और कटिहार में तीन अक्टूबर की शाम से बारिश धीरे धीरे कम हो सकती है। इस दौरान अधिक बारिश होने से अधिकांश जगह पर जल जमाव की स्थिति हो सकती है। मौसम विभाग ने आने वाले दो दिनों को लेकर बिहार को तीन जोन में बांटकर चेतावनी जारी की है। भागलपुर, बांका, पटना, अरवल, गया और औरंगाबाद को येलो जोन में रखा है। ऑरेंज जोन में जहानाबाद, नालंदा, शेखपुरा, लखीसराय, बेगूसराय, मुंगेर और खगड़िया को रखा गया है। वहीं रेड जोन में नवादा और जमुई को रखा गया है। मौसम विभाग ने 204 एमएम तक बारिश होने की संभावना जताई है। बड़ी खबर, बिहार में मजदूरों की बढ़ी न्यूनतम मजदूरी, आज से लागू हुई नई दरें, श्रम संसाधन विभाग ने जारी की अधिसूचना। जी हाँ, बिहार में मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी बढ़ा दी गई है। श्रम संसाधन विभाग ने परिवर्तनशील महंगाई भत्ते में वृद्धि के आधार पर नई दर तय कर दी है। सरकार साल में दो बार न्यूनतम मजदूरी तय करती है। इस साल एक अप्रैल 2021 को नई दर लागू हुई थी। दूसरी बार अब एक अक्टूबर से नई दरें लागू हो गई है। बढ़ी हुई मजदूरी दर दो रुपये रोज से लेकर अड़सठ रुपये महीना तक है। इसकी अधिसूचना श्रम संसाधन विभाग ने जारी कर दी है। आपको बता दें कि अब बढ़ी हुई मजदूरी के तहत अकुशल श्रेणी के मजदूर को तीन सौ छह रुपये रोजाना, अर्धकुशल को तीन सौ अठारह रुपये, कुशल को तीन सौ अठासी रुपये, अति कुशल को चार सौ चौहत्तर रुपये और पर्यवेक्षीय को आठ सौ पचहत्तर रुपये मजदूरी मिलेगी। अगली बड़ी खबर, महीने के पहले दिन ही महंगाई का झटका, फिर बढ़े एलपीजी सिलेंडर के दाम। जी हां, अक्टूबर महीने की शुरुआत होते ही पेट्रोलियम कंपनी ने महंगाई का झटका दिया है। कॉमर्शियल सिलेंडर के दाम में तिरालीस दशमलव पाँच रुपये की भारी बढ़त की है।
गौरतलब है कि पेट्रोलियम कंपनी हर पंद्रह दिन पर एलपीजी सिलेंडर के दाम की समीक्षा करती है। इंडियन ऑयल की वेबसाइट के अनुसार अब 19 किलो कमर्शियल सिलेंडर का दाम सत्रह सौ छत्तीस दशमलव पाँच रुपये हो गया है। पहले यह सोलह सौ तिरानवे रुपये था। हालांकि घरेलू उपयोग वाले चौदह दशमलव दो किलो के सिलेंडर की कीमत में कोई बदलाव न कर थोड़ी राहत दी गई है। अगली बड़ी खबर, कक्षा नौ में रजिस्ट्रेशन के लिए अब 15 अक्टूबर तक मौका। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक परीक्षा 2023 के लिए नौवीं कक्षा में पढ़ रहे विद्यार्थी अब 15 अक्टूबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। पहले यह लास्ट डेट 30 सितंबर तक थी। वर्तमान में कक्षा 9 में पढ़ रहे छात्र स्कूल के माध्यम से बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। राज्य के माध्यमिक स्तर से शिक्षण संस्थानों के प्रधान अपने संस्थान के नौवीं कक्षा के छात्रों का registration website secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार से उत्तर प्रदेश और झारखंड के लिए चलाई जाएगी 112 नई बसें। जी हां, पटना से राज्य के दूसरे शहर में जाने के लिए यात्रियों को अब बसों की कमी नहीं होगी। पटना से दरभंगा, समस्तीपुर, सासाराम, जमुई, बांका, पाली, भभुआ, औरंगाबाद, भिट्ठामोड़, मानपुर समेत झारखंड व उत्तर प्रदेश के शहरों के बीच परिचालन के लिए बसों की संख्या बढ़ाई जाएगी। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम राज्य के भीतर 50 रूटों पर झारखंड के लिए 10 तथा यूपी के लिए 6 रूटों पर परिचालन में बसों की संख्या बढ़ाएगा। निगम की ओर से इन छियासठ रूटों पर 370 बसें चलाई जाएगी। बिहार के अंतर क्षेत्रीय और अंतर्राज्यीय मार्गों की विवरण, आवेदन के प्रारूप और बसों की परिचालन की शर्तें परिवहन विभाग की ओर से जारी की जा चुकी है। इन रूटों पर बसों के परिचालन से इच्छुक लोग परिवहन विभाग की वेबसाइट से जानकारी ले सकते हैं। निगम के मुताबिक बिहार से यूपी के लिए बिरासी बसें बढ़ेगी, जबकि बिहार से झारखंड के बीच चौंतीस बसें चलाए जाने की तैयारी है। वहीं बिहार के अलग अलग रूटों पर कुल दो सौ चौवन बसें बढ़ाई जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में आज यानी गांधी जयंती पर टीका महाअभियान, 35 लाख लोगों को वैक्सीन लगाने का लक्ष्य। जी हां, बिहार में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती यानी 2 अक्टूबर को कोरोना टीकाकरण के महाअभियान का आयोजन किया जाएगा। इस महाअभियान के तहत शनिवार को 35 लाख से अधिक लोगों को कोरोना टीका लगाने का लक्ष्य रखा गया है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने मीडिया से बातचीत में कहा कि पिछली बार से अधिक लोगों को टीका देने की तैयारी की गई है। स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि पिछले टीकाकरण महाअभियान के तहत 17 सितंबर को राज्य में अधिकतम 33 लाख व्यक्तियों को कोरोना टीका लगाया गया था। इस बार 15,000 से अधिक टीकाकरण केंद्रों का संचालन किया जाएगा। पिछले टीकाकरण महाअभियान के तहत 14,500 टीकाकरण केंद्रों का संचालन किया गया था, जबकि सामान्य दिनों में 3,000 से 6,000 टीकाकरण केंद्रों का संचालन किया जाता है।
बड़ी खबर, देश भर में बिहार के अस्पतालों का सबसे बुरा हाल, एक लाख की आबादी पर मात्र छह बेड, नीचे से नंबर एक। जी हाँ, नीति आयोग ने बिहार सरकार की व्यवस्था की पोल खोल दी है। देश भर में बिहार के अस्पतालों का सबसे बुरा हाल है। केंद्र सरकार के शीर्ष थिंक टैंक नीति आयोग की रिपोर्ट में यह खुलासा किया गया है। सरकारी आंकड़े बता रहे हैं कि बिहार में एक लाख की आबादी पर मात्र छह ही बेड है। भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की लिस्ट में बिहार नीचे से नंबर वन है, यानी कि बिहार इस मामले में सबसे पिछड़ी राज्य है। दूसरी तरफ विपक्ष पर फूटा खराब स्वास्थ्य व्यवस्था का ठिकारा, बिहार सरकार के मंत्री ने लालू राबड़ी राज को ठहराया जिम्मेवार। जी हाँ, नीति आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट में बिहार की स्वास्थ्य व्यवस्था एक बार फिर से पिछड़ी साबित हुई है। विपक्ष लगातार इसको लेकर सरकार पर निशाना साध रहा है। कल बिहार सरकार में मंत्री जीवेश मिश्रा ने विपक्ष को करारा जवाब दिया है। नीति आयोग में फीसदी होने का ठिकारा मंत्री ने विपक्ष को ही मत्थे फोड़ दिया है। मंत्री जीवेश मिश्रा ने कहा कि लालू राबड़ी शासनकाल में स्वास्थ्य व्यवस्था का जो हाल था उसे दुरुस्त किया जा रहा है। मंत्री ने कहा कि 1990 से 2005 तक जब विपक्ष के लोग सत्ता में थे तब तो उन्होंने स्वास्थ्य व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए कोई प्रयास ही नहीं किया। जब हमारी सरकार सत्ता में आई तो पहले की खामियों को ही पहले दुरुस्त करने में काफ़ी समय लग रहा है। जाहिर है कि इसमें थोड़ा समय लगेगा। बिहार हर संभव प्रयास कर रही है। रिपोर्ट में अभी बिहार पंद्रहवें नंबर पर जरूर है, लेकिन उसे नंबर वन बनाने के लिए हर संभव प्रयास जारी है। अगली बड़ी खबर, मेडिकल फैसिलिटी में बिहार में फेल को लेकर तीन अक्टूबर को डॉक्टर से बात करेंगे तेजस्वी यादव। जी हाँ, तेजस्वी यादव अब महंगी दवा, कोरोना काल में ऑक्सीजन के लिए मची आपाधापी, ब्लैक में कई गुना महंगे बिकते दवाई और इंजेक्शन, बिना PPE kit N ninety five mask के कोरोना संकट में काम करने को मजबूर डॉक्टर समेत तमाम मुद्दों को लेकर आगामी तीन अक्टूबर को डॉक्टरों से बातचीत करने वाले हैं। आरजेडी का कहना है कि कोरोना हो या चमकी बुखार, अस्पताल कर्मी, नर्स और जूनियर डॉक्टर प्रदर्शन करते नजर आए। विडंबना है कि उस राज्य की कहानी है जहां की सरकार लगातार 16 सालों से सुशासन का राग अलाप रही है। बड़ी खबर, बिहार में रेस्टोरेंट में मांस मछली की बिक्री पर रोक, दो दिन नहीं मिलेगा नॉनवेज। जी हाँ, अगर आप मांस मछली खाने के शौकीन हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ज़रूरी है। बिहार में अक्टूबर महीने में दो दिन मांस मछली की बिक्री पर रोक लगा दी है। केवल मांस मछली की दुकानों में ही नहीं बल्कि इन दो दिन होटल और रेस्टोरेंट में भी मांस मछली की बिक्री पर रोक रहेगी। आपको बता दें कि 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी और भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती को निरामिष दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय सरकार की ओर से लिया गया है। इसे देखते हुए 2 अक्टूबर को संपूर्ण जिला में मांस मछली की बिक्री पर रोक रहेगी। इसके अलावा 4 अक्टूबर को पशु दिवस होने की वजह से भी इस दिन बाजार और होटल और रेस्टोरेंट में मांस मछली नहीं मिलेगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार कैबिनेट में 18 एजेंडे पास, बालू घाटों के लिए आठ जिलों में नया टेंडर जारी करेगा खनन निगम, पुराने ऑटो को सीएनजी में बदलने की समय सीमा बढ़ी। जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कल कैबिनेट की बैठक की गई, जिसमें 18 एजेंडे पर मुहर लगाई गई। इन 18 एजेंडों में बालू घाट बंदोबस्त अवधि के लिए विस्तार किया गया। यह इकतीस मार्च 2022 तक के लिए विस्तारित किया गया है। नवादा, अरवल, बांका, बेतिया में विस्तार किया गया है। मधेपुरा, किशनगंज, वैशाली में बंदोबस्त किया गया है। बिहार के आठ जिला पटना, भोजपुर, रोहतास, सारण, औरंगाबाद, गया, जमुई और लखीसराय में बालू घाटों की बंदोबस्ती छोड़ चुकी एजेंसियों की जगह पर राज्य खनन निगम नया टेंडर जारी करेगा। इसके अलावा कैबिनेट में इकतीस मार्च 2022 तक के लिए पुराने ऑटो को सीएनजी में बदलने की समय सीमा बढ़ाया गया है। पटना में पच्चीस हजार ऑटो है, जिसमें बीस हजार ऑटो सीएनजी हो चुके हैं, बाकी के लिए समय सीमा बढ़ाया गया है। वहीं बिहार पुलिस अकादमी में चार हजार सिपाहियों के रहने के लिए बैरक बनेगा। एक सौ चौवन करोड़ रुपए की राशि पर प्रशासनिक स्वीकृति दी गई है। अगली बड़ी खबर, एनडीए नेताओं ने कहा मिलकर जीतेंगे दोनों सीट। जेडीयू ने तारापुर से राजीव रंजन सिंह और कुशेश्वर स्थान से अमन हजारी को बनाया उम्मीदवार। जी हाँ, एक तरफ बिहार विधानसभा उपचुनाव को लेकर महागठबंधन में पेच फंसा है, वहीं एनडीए ने मिलकर इस मसले को सुलझा भी लिया है। तारापुर से राजीव रंजन सिंह और कुशेश्वर स्थान से अमन हजारी को जेडीयू ने टिकट दिया है। इसकी घोषणा एनडीए के सभी दलों ने शुक्रवार को पटना में साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में की है। अगली बड़ी खबर, पंचायत चुनाव में 78 प्रतिशत मुखिया नहीं बचा पाए कुर्सी, डिप्टी सीएम के भाई भी हारे। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव के नतीजे चौंकाने वाले आ रहे हैं। शुक्रवार की देर रात तक आए नतीजों के मुताबिक पहले चरण की तरह दूसरे चरण में भी पुराने प्रतिनिधियों को हार का सामना करना पड़ा है। साफ है कि पाँच वर्षों के उनके काम को जनता ने स्वीकार नहीं किया है, नए लोगों को मौका दिया गया है। सबसे ज्यादा जिला परिषद सदस्यों की हार हुई है। वहीं चनपटिया में डिप्टी सीएम रेणु देवी के भाई रवि कुमार भी हार से बच नहीं सके। प्रदेश के करीब अठहत्तर फीसदी मुखिया भी अपनी सीट नहीं बचा पाए। पहले चरण के चुनाव में भी इक्यासी फीसदी से अधिक मुखिया पर जनता ने दूसरी बार भरोसा नहीं किया था। और अंत की बड़ी खबर, बिक गई सरकार की एयर इंडिया, टाटा कंपनी ने लगाई सबसे बड़ी बोली। जी हां, बड़ी खबर सामने आ रही है कि सरकारी एयरलाइन एयर इंडिया की बोली टाटा सन्स ने जीत ली है, यानी अब एयर इंडिया टाटा समूह के नियंत्रण में जाएगी। एयर इंडिया की बिक्री प्रक्रिया में टाटा समूह ने सबसे ज्यादा कीमत लगाकर बीड जीत ली है। रिपोर्ट के मुताबिक सरकार इसकी घोषणा जल्द कर सकती है। दिसंबर तक टाटा को एयर इंडिया का मालिकाना हक मिल सकता है। आपको बता दें कि जेआरडी टाटा ने उन्नीस में टाटा एयरलाइंस की स्थापना की थी। दूसरे विश्व युद्ध के वक्त विमान सेवाएं रोक दी गई थी। जब फिर से विमान सेवाएं बहाल हुई तो 29 जुलाई 1946 को टाटा एयरलाइंस का नाम बदलकर उसका नाम एयर इंडिया लिमिटेड कर दिया गया था। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में एयर इंडिया की उनचास फीसदी भागीदारी सरकार ने ले ली थी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि महात्मा गांधी जी का जन्म भारत के किस राज्य के कौन से शहर में हुआ था? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।